नमस्कार, मैं Sumant, welcome to Prepp IAS। तारीख है आज तेरह अक्टूबर और हम डिस्कस करेंगे दो बेहतरीन क्वेश्चंस। डेली आपको सुबह नौ बजे दो क्वेश्चंस दिए जाते हैं जिसका आपको आंसर लिख के सबमिट करना होता है। इन्हें हम लोग रात में नौ बजे डिस्कस करते हैं डेली, ठीक है। आज का हमारा जो पहला क्वेश्चन है वो है ई कॉमर्स पे। ई कॉमर्स का जो पोटेंशियल है उसके बारे में आपको सवाल पूछा गया है। जो क्वेश्चन नंबर टू है वो है फाइनेंशियल इंक्लूजन के बारे में। तो पहला जो क्वेश्चन है वो हम देखते हैं, कह रहा है while digital financial services can expand financial inclusion in India, there are various challenges that needs to be addressed in this regard. Digital financial services, इसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं? डिजिटल पेमेंट आता है, जो भी आपके सर्विसेज ऑनलाइन आप, आ, देते हैं चाहे रिसीव करते हैं, वो सब कुछ इसमें आता है। फॉर एग्जांपल, आप ऑनलाइन बैंकिंग करते हैं, आप ऑनलाइन इंश्योरेंस बाय करते हैं, ठीक है ना, आप ऑनलाइन पेमेंट लेते हैं अपने दुकान पर। तो कह रहा है कि जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं जो डिजिटली दी जाती हैं आपको, उससे हमारे कंट्री में फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़ेगा। क्लियर है? तो पहले बताना है आपको कि कैसे बढ़ेगा। पहला पार्ट आपको ये वाला एड्रेस करना है। दूसरा, इसके साथ कुछ चैलेंजेस भी हैं जिसको एड्रेस करना ज़रूरी है, तो आप उन चैलेंजेस के बारे में बताएंगे। फिर आखिर में आप इसको एक वे फॉरवर्ड देंगे, इसको आप कंक्लूड करेंगे। तो इस क्वेश्चन का स्ट्रक्चर क्या होगा आंसर का, इसके इंट्रो में आप बताएंगे कि what services comes under digital financial services, services under digital financial services. अब क्या-क्या होता है आपको मैंने बता ही दिया कि पेमेंट लेना देना, आ, स्टॉक में ट्रेड करना, जो ब्रोकरेज आपको मिलता है जैसे कि ज़ीरोधा है, अब स्टॉक है, सब जो कंपनीज हैं वो अपने सर्विसेज ऑनलाइन देते हैं। तो जो सर्विस है फाइनेंशियल वो आपको ऑनलाइन मिलता है। आप ऑनलाइन आईपीओ के लिए अप्लाई कर सकते हैं, आप, आप, आप ऑनलाइन बॉन्ड खरीद सकते हैं, गोल्ड बॉन्ड खरीद सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सब चीज़ें हैं। अब आती है बात बॉडी की। बॉडी में बताएंगे कि how it expand financial inclusion, how it expand फाइनेंशियल इंक्लूजन। इस पॉइंट को लिखने से पहले आप एक लाइन में डिफाइन कर देंगे कि व्हाट इज फाइनेंशियल इंक्लूजन। जो फाइनेंशियल सर्विसेज हैं वो ऑनलाइन अफोर्डेबल रेट पर at all time at all sector society available होनी चाहिए, तो हम कहते हैं कि there is financial inclusion. For example, जैसे कि बैंकिंग, इंश्योरेंस, ये सब चीज़ें आपको अवेलेबल हो at affordable cost at all the time, तो हम कहते हैं कि our society has financial inclusion. तो उसको एक्सपैंड कैसे करेगा? आपको जो बैंकिंग सेवाएँ हैं ऑनलाइन हो जाने से क्या होता है कि जो ब्रिक एंड मोर्टार ब्रांच है बैंक का, वहाँ पर भीड़ कम हो जाती है। फॉर एग्जांपल, पहले मैं जाता था ब्रांच में काम कराने बैंक का, अब बैंक का मुंह देखे ज़माना हो गया, मतलब सारा काम जो है वो आपका ऑनलाइन बैंकिंग से हो जाता है, नेट बैंकिंग से हो जाता है। वैसे ही पहले स्टॉक वगैरह का जो काम होता था, मतलब अगर आपको अकाउंट खुलाना है, डीमैट अकाउंट खुलाना है, तो जाना होता था उसके ऑफिस में, अपने फ़ोटो खिंचवाते थे, अपना डॉक्यूमेंट सबमिट करते थे। अब सारा काम ऑनलाइन होता है। तो अगर हम कोई फाइनेंशियल सर्विसेज ऑनलाइन देते हैं, अवेलेबल कराते हैं, तो वो ज़्यादा लोगों के पास जा सकता है, ठीक है ना। तो इससे क्या हुआ, इससे इंक्लूजन एक्सपैंड हुआ, now more people will benefit from these services. तो आपने यहाँ पर बता दिया कि कैसे एक्सपैंड करेगा। अब आगे बताएंगे आप चैलेंजेस। चैलेंजेस क्या क्या चैलेंजेस हैं, फिर आखिर में आप कंक्लूजन बता देंगे। यहाँ पर आपने जो वे फॉरवर्ड है वो दे देना है, यहाँ पर आपने वे फॉरवर्ड दे दिया। क्लियर बात है। अब देखो, आपने कहा कि जो सर्विसेज हमारा फाइनेंशियल है, यहाँ पर हम उन सेक्शन को देते हैं, जब हम कहते हैं फाइनेंशियल इंक्लूजन की बात करते हैं तो जिसको पहले से नहीं मिल पा रहा है सर्विसेज हम उनको देते हैं। जैसे कि अर्बन एरिया में तो मिल ही रहा है, जो रूरल एरियाज हैं वहाँ पर हम देते हैं, ठीक है। आपको अफोर्डेबल, कन्वीनियंट और सिक्योर बैंकिंग सर्विसेज मिलती हैं, जो इंश्योरेंस सर्विसेज वो भी मिलती हैं। कहाँ पर? सभी इंडिविजुअल को जो ग्रामीण या फिर अर्बन एरिया में रहता है, बशर्ते उनको इंटरनेट की अवेलेबिलिटी एक्सेस हो। इसके साथ साथ फेक करेंसी का जो सर्कुलेशन है उसको रिड्यूस करता है। चूँकि पेमेंट आप ऑनलाइन ले रहे हैं तो ऑनलाइन पेमेंट में आप नकली नोट तो दे नहीं सकते, तो लोगों का जो ट्रस्ट है ऑनलाइन बैंक इस पे पेमेंट पे वो बढ़ता है कि हमें कोई कटा फटा नोट नहीं देगा, हमें कोई नकली नोट नहीं देगा, क्योंकि पेमेंट डिजिटली आ रहा है। तो more people will go towards digital payment. इससे क्या होगा, फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़ेगा।
ठीक है, चोरी का जो खतरा है वो नहीं होता कि इन्हीं इन्हीं के कोई पर्स मार के भाग गया। सेफ है, सिक्योर है, कन्वीनियंट है, क्विक है, तुरंत पेमेंट हो जाता है। पेमेंट अगर आपको भेजना है गया से दिल्ली तो तुरंत हो जाता है काम, आपको पैसा लेके जाना नहीं पड़ता, आपने बस उसका यूपीआई डाला, उसको पेमेंट वहाँ पर मिल गया। एनईएफटी, आरटीजीएस, ये सब बनाए गए हैं पेमेंट के सर्विसेज ताकि पेमेंट्स जो पैसा आप उसको ट्रांसफ़र कर सकें। हमारे यहाँ पॉस का जो टर्मिनल है ना, जो जहाँ पर आप जाकर कार्ड स्वाइप करते हैं उसको हम लोग पॉस कहते हैं, पॉइंट ऑफ सेल। तो जो पॉस टर्मिनल्स हैं, पोस्ट मशीन्स हैं, वो काफ़ी बढ़ी हैं हमारे यहाँ, खास करके कोविड के बाद, ये जो डिमोनेटाइजेशन है उसके बाद। ठीक है, तो आपने देखा कि किस तरह से इसको ये एक्सपैंड कर सकता है। मगर इसमें कुछ इश्यूज भी हैं। पहला इशू तो ये है कि डिजिटल डिवाइड है। आपको शहरों में तो नेट मिल जाता है, गांव में तो टावर भी नहीं मिल पाता उतना, तो नेट का कहना ही क्या। रूरल हाउस होल्ड पंद्रह परसेंट हैं जिनके पास नेट का कनेक्शन है, अर्बन में फोर्टी टू परसेंट जिनके पास नेट का कनेक्शन है, इतना काफ़ी नहीं है। अच्छा, गांव में जो भारत फाइबर है वो पहुंचाया गया, तो उससे भी हम लोग आगे काम कर सकते हैं, मगर उसका बैंडविड्थ पहले से ही काफ़ी कम है। आ, तो देखते हैं क्या होता है उसमें। डिजिटल एंड फाइनेंशियल लिटरेसी हमारे यहाँ काफ़ी कम है, काफ़ी कम लोगों को पता होता है कि हम कैसे काम कर सकते हैं बैंकिंग का ऑनलाइन, कैसे हम ऑनलाइन इंश्योरेंस बाय कर सकते हैं। अगर आप ब्रांच में जाते हैं तो वहाँ पर उसका जो ब्रोकर है, जो दलाल है वो होता है, आपसे काम करवा देता है कि हाँ आपको अकाउंट खुलाना है, हम खुलवा देंगे अकाउंट, इस तरह से। हमारे यहाँ जो इलेक्ट्रिसिटी है उसका इशू है, नेट का जो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर है उसका इशू है कि आपके यहाँ फाइबर ऑप्टिक्स ही बिछा हुआ नहीं है, चाहे तार ही नहीं जा रहा। अगर आपका पेमेंट फेल होता है, चाहे कोई फ्रॉड होता है, तो उसको देखने के लिए कोई फ्रेमवर्क नहीं है। कंप्लेन कहाँ करेंगे, कंप्लेन कितने दिन में ठीक हो जाएगा, ये सब का इशू है हमारे यहाँ। तो थोड़ा सा ट्रस्ट का भी इशू होता है। दूसरा इशू है कि टैक्स नेट में आ जाएंगे, ये एक फियर होता है। ये क्या होता है, अगर कोई दुकानदार पेमेंट लेता है डिजिटल तो उसको डर रहता है कि सरकार को पता चल जाएगा कि मेरी इनकम कितनी है। पहले तो छुपा लेता था कि आपको रसीद नहीं देंगे तो काम हो जाता था उसका, बिना रसीद दिए उसका काम हो गया। अब अगर वो पेमेंट ऑनलाइन ले रहा है तो रसीद दो ना दो, दिख रहा है ना कि तुमको इतना पैसा मिल रहा है तुम्हारे दुकान से, तो उसको टैक्स पे करना पड़ेगा। फिर साइबर थ्रेट भी है, जैसे कि डाटा थेफ्ट, फिशिंग अटैक। इसके साथ साथ आप, आपको पता है कि कई सारे जो अटैक्स होते हैं, जैसे कि आपके फ़ोन में एनी डेस्क नाम का सॉफ्टवेयर डाल देते हैं, आपका फ़ोन कंट्रोल करते हैं, ओटीपी वगैरह देख करके फिर आपका पैसा लूट लेते हैं आपके अकाउंट का। ठीक है, तो जो भी आपके फ़ोन में ये वाला ऐप इंस्टॉल करना, जैसे कि एनी डेस्क बहुत ही बढ़िया ऐप है जिसको हम लोग अपने डेवलपमेंट में, मतलब कि आ, हम कर कह सकते हैं कि अपना मैं स्क्रीन शेयर कर सकता हूँ आपसे, चाहे आपका मैं एक्सेस कर सकता हूँ और यहाँ पर काम कर सकते हैं। मान लो तुम्हारा कंप्यूटर ठीक करना रहा तो इसे हम कर सकते हैं। मगर इशू क्या है कि आपके कंप्यूटर को एक्सेस करके कोई कुछ भी कर सकता है, आपके फ़ोन एक्सेस कर करके, तो ये अच्छा है, ख़राब भी है अगर इसका मिसयूज़ किया जाए तो।
ठीक है, अब आती है बात वे फॉरवर्ड के। तो हम कर क्या सकते हैं, जो प्रोटेक्शन फ्रेमवर्क है लगा सकते हैं कस्टमर को प्रोटेक्ट करने के लिए कि अगर पेमेंट फेल होता है, चाहे कुछ इशू होता है तो क्या किया जाएगा। जो डिजिटल लिटरेसी है इसको बढ़ाने की ज़रूरत है, जो फाइनेंशियल लिटरेसी है उसको बढ़ाइए, ज़्यादा सपोर्ट दीजिए लोकल लेवल के इनोवेशन पर, मतलब कि जो लोकल लैंग्वेजेस हैं उसमें ऐप को अवेलेबल कराइए, सेवाएं अवेलेबल कराइए ताकि कोई इशू ना रहे। जैसे कि फ्लिपकार्ट, अमेजॉन अब दोनों हिंदी में अवेलेबल हैं, जो लोकल लैंग्वेजेस हैं उसमें अवेलेबल हैं। ठीक है, तो लोग वो समझते हैं कि क्या मतलब है, क्या इंपॉर्टेंस है लोकल लैंग्वेजेस का, अगर आपको पूरे रीच मतलब अपना रीच बढ़ाना है इंडिया में तो। ठीक है, तो ये हो गया हमारा पहला सवाल। आप अपने आंसर को मैच करेंगे कि आपने कितने पॉइंट लिखे हैं। पहला, क्या आपका स्ट्रक्चर ऐसा है? अगर नहीं है तो उसको ठीक कीजिए। अगर आपका स्ट्रक्चर ऐसा है तो आपने चैलेंजेस में कौन-कौन से पॉइंट लिखे हैं, कौन से पॉइंट आपने छोड़े हैं, उसको मैच कर लीजिए। ठीक है, इसको हम कहते हैं हम लोग सेल्फ एवेल्युएशन। अगला जो हमारा क्वेश्चन है वो है ई कॉमर्स के बारे में। कह रहा है e commerce holds the potential to revamp agricultural marketing in multiple ways, discuss with suitable example. E commerce से होता मतलब ई कॉमर्स में करते क्या हैं कि हम लोग ऑनलाइन सामान की खरीदारी करते हैं, पेमेंट करते हैं, सामान वहाँ से हमारे पास आता है। तो एग्रीकल्चर मार्केटिंग को रिवैम्प करने के लिए ई कॉमर्स एक बढ़िया टूल साबित हो सकता है। कैसे पता आपको? देखो, हमारे जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस हैं उसको आप ऑल इंडिया में ट्रांसफ़र कर सकते हो, भेज सकते हो अगर ख़रीदार है तो। ख़रीदार कहाँ से मिलेगा? आप अपना कोई ऐप तो बनाओगे नहीं, कोई साइट बनाओगे नहीं। जो वेबसाइट पहले से हैं, अमेजॉन, फ्लिपकार्ट, जहाँ पर पहले से कस्टमर हैं, उनको आप टारगेट कर सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर आप पहले बताएंगे कि व्हाट इज़ एग्रीकल्चरल मार्केटिंग। आप इसको डिफाइन नहीं करेंगे, इसको डिफाइन करेंगे एग्रीकल्चर मार्केटिंग को। ठीक है, तो इंट्रो में you will define agricultural marketing. ठीक है, बॉडी का जो पहला पार्ट है हम बताएंगे कि role, role of e commerce in expanding, expanding या resolving issues of, resolving issues faced by agri marketing. ठीक है, दोनों एग्री मार्केटिंग को एक्सपैंड करने में क्या रोल है, उसके इश्यूज को सॉल्व करने में क्या रोल है ई कॉमर्स का। आखिर में आप कंक्लूजन देंगे जहां पर आप एक वे फॉरवर्ड लिखेंगे।
क्लियर है? तो ये बातें हो गई। अब समझो ये एग्री मार्केटिंग क्या होता है। आपका जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है, आपका जो अनाज है, सब्जी है, इन सबको ले जाके मार्केट में बेचना, ये होता है एग्रीकल्चरल मार्केटिंग। फिलहाल ऑफलाइन होने के कारण ये जो एग्री मार्केटिंग है वो काफ़ी लिमिटेड है। आप अपने खेत के केवल आसपास के मार्केट में ही बेच सकते हैं। प्लस आपको प्राइस की डिस्कवरी नहीं हो पाती कि कौन से मार्केट में कितना प्राइस चल रहा है, मैं किस दाम पर बेचूं। तो आपका एक्सप्लॉयटेशन होता है। सभी ट्रेडर जो खरीदने वाले हैं वो अपना कार्टेल बना लेते हैं और आपको कम पैसा ऑफर करते हैं आपके धान के लिए, आपके सब्जी के लिए, ठीक है। तो पहले आप जो एग्री मार्केटिंग उसको डिफाइन कर देंगे जैसे मैंने बताया, उसके बाद बताएंगे कि रोल क्या है ई कॉमर्स का। ई कॉमर्स कर क्या सकता है कि मिडिल मैन को एलिमिनेट कर सकता है, इन्वेंट्री कॉस्ट को रैशनलाइज कर सकता है। सेलर के पास अब ये बेनिफिट है कि वो कॉस्ट को ट्रांसफ़र कर सकता है कंज्यूमर, मतलब कि आपने अगर कोई सामान महंगा खरीदा तो उसको महंगा बेचेंगे। अब जब आ, जो सेलर है, जैसे कि हम लोग किसान हैं, किसान पहले आ, जो आपका फर्टिलाइज़र यूज़ करता था उसका दाम अगर बढ़ गया तो जो प्रोड्यूस उसका दाम बढ़ जाएगा। धान पहले बेच रहा था दस रुपये किलो, ठीक है, अब फर्टिलाइज़र का दाम बढ़ गया, बिजली का दाम बढ़ गया, तो ऑब्वियस सी बात है कि मेरा लागत बढ़ गया, तो जो मेरा आ, सेलिंग प्राइस है बढ़ना चाहिए। तो ये काम आराम से कर सकते हैं आप ई कॉमर्स में। दूसरी बात, सेलर पूरे देश के कस्टमर को टारगेट कर सकता है। प्राइस में ट्रांसपेरेंसी होती है कि प्राइस पता होता है कि इस सेलर इतने बेच रहा है, वो इतने बेच रहा है, तो कस्टमर को तो फ़ायदा होता ही होता है, सेलर को भी पता होता है कि हमें कितना प्राइस सेट करना है। वो बेच रहा है बारह में, हम बेचेंगे ग्यारह में, अगर मेरे को पड़ता है फ़ायदा तो, ठीक है। कोई भी सर्च या नेगोशिएशन कॉस्ट नहीं होता क्योंकि काम ऑटोमेटिक हो रहा है कस्टमर साइट पे जा। मान लो कि आप धनिया बेचते हो तो आपने अमेज़ॉन पे धनिया लिस्ट कर दिया। अमेज़ॉन पे फ्रेश का एक ऑप्शन आता है जहां पर आप ये सब कमोडिटी बाय कर सकते हो, अमेज़ॉन फ्रेश कहते हैं उसको। वैसे ही बिग बास्केट है, है ना, आ, एक पहले ग्रोफर होता था उसका नाम ब्लिंकिट कर दिया है, तो ब्लिंकिट भी ये सब चीज़ें करता है। तो आप जो एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस है उसको बाय कर सकते हो वहाँ से, ठीक है। जो प्रोड्यूसर हैं नीचे एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस के, उसको ला सकते हैं ऑनलाइन। फॉर एग्जांपल बिहार का जो लीची है का फेमस है, तो हम लीची पूरे ऑल इंडिया में सप्लाई कर सकते हैं। वैसे ही जो भी एग्रीकल्चरल जीआई टैग वाले सामान हैं वो उसको हम सेल कर सकते हैं। जैसे कि नागपुर का कुछ फेमस है उसको मैं मंगा सकता हूँ गया में। सिक्किम में जो ऑर्गेनिक जो आपका जिंजर है उसको मैं मंगा सकता हूँ, अराकू कॉफ़ी मंगा सकता हूँ आंध्र प्रदेश से ऑनलाइन, तो जाने की ज़रूरत नहीं है वहाँ पे मेरे को। हाँ, उसका जो ऑथेंटिसिटी उसको देखना पड़ेगा, मगर मंगा तो सकते ही हैं, ठीक है। जो प्राइवेट इन्वेस्टर्स हैं उसके पास अब अपॉर्चुनिटी है कि उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, जैसे कि बिग बास्केट ने, बिग बास्केट ने किया, अमेजन फ्रेश ने किया। तो आप जो सब्जियां हैं, फल हैं, वो कस्टमर को सीधे दे सकते हैं ई कॉमर्स के ज़रिए। तो मार्केट तो बढ़ेगा ही बढ़ेगा, बिजनेस बढ़ेगा, प्रॉफिट मार्जिन बढ़ेगा, सब कुछ बढ़ेगा अगर हम ई कॉमर्स को यूज़ करते हैं एग्री मार्केटिंग में। तो क्या होगा, वो रिवैम्प होगा, एक्सपैंड करेगा, उसके इश्यूज रिजॉल्व होंगे, ठीक है। तो ये सब बातें हैं। अच्छा, आगे आता है वे फॉरवर्ड। वे फॉरवर्ड में करना क्या है, आपको पहले ऑनबोर्ड करना है उन किसानों को जो सेल कर सकते हैं अपने प्रोड्यूस को ऑनलाइन पे। उनको पता रहता है ना कि अपना प्रोडक्ट कैसे लिस्ट करते हैं, अमेजोन कैसे यूज़ किया जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर आप पहले बताएंगे कि we need to disseminate awareness about getting listed on e commerce website, learning about logistics कि हम कैसे ट्रांसपोर्ट करें, कैसे उसको भेजें वहाँ पे, ठीक है। इसके साथ साथ जो बेसिक ट्रेनिंग होती है पेमेंट रिसीव करने की, वो सब बातें आप उसमें सब कर सकते हैं। तो ये सब हो गया आपका ये वाले पॉइंट में। इंट्रो, बॉडी क्लोजर आपने लिख दिया, ये हो गया आपका आंसर। आप दोबारा से करें क्या, आपने जो आंसर लिखा है उसको मैच कीजिएगा कि आपने जो रोल लिखा है, रोल में कौन से पॉइंट आपने लिखे हैं, कौन से पॉइंट आपने छोड़े हैं, जो वे फॉरवर्ड है वहाँ पर में क्या लिखा है, और रोल में क्या आपने एक्सपैंडिंग एंड रिजॉल्विंग इशू दोनों बातों का एड्रेस किया है क्या, ठीक है। एग्री मार्केटिंग में जो जो इश्यूज हैं उसे कैसे रिजॉल्व करता है ई कॉमर्स, ये बातें भी लिख देंगे आप यहाँ पे। हेडिंग अलग नहीं बनाना है, दोनों को एक ही पॉइंट में लिखना है, ठीक है। चलो, तो ये बातें हो गई हमारी आज की। आपने जो आंसर उसको लिखा उसको आप इवेल्युएट कीजिए। हम मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कल रात में नौ बजे से। Thanks for watching, take care, जय हिंद।